Akshay Kumar की फिल्म ओ माय गॉड 2 की रिलीज पर अब रोक लगा दी है Censor Board ने। दरअसल इस फिल्म को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, जी हां, एडल्ट सर्टिफिकेट। अब सोचने वाली बात यह है कि जिस फिल्म के अंदर Akshay Kumar भगवान शिव की भूमिका निभा रहे हैं, अरुण गोविल जी श्री राम की भूमिका निभा रहे हैं, उस फिल्म को अगर ए सर्टिफिकेट मिलता है तो यानी कि ये गंभीर विषय है। और बताया जा रहा है कि इस फिल्म के अंदर सेक्स एजुकेशन का टॉपिक उठाया गया है, यानी कि यौन शिक्षा के बारे में बात करी गई है। और लोगों का यह मानना है कि सेक्स एजुकेशन जैसे सेंसिटिव टॉपिक पर आप भगवान को बीच में क्यों लेके आ रहे हो, क्यों हमारी आस्थाओं का मजाक उड़ाने का प्रयास कर रहे हो। एक बार फिर से खबरों की माने तो बताया जा रहा है कि इस फिल्म की कहानी ऑलरेडी लीक हो चुकी है। हम इस बात की पुष्टि नहीं करते हैं, लेकिन जो कहानी सामने आ रही है वो ये है कि इस फिल्म के अंदर एक गे लड़के की कहानी बताई गई है जिसको स्कूल में कुछ बच्चे बुली करते हैं, परेशान करते हैं, जिससे तंग आकर वो बच्चा आत्महत्या कर लेता है। और ये वाकया पंकज त्रिपाठी जो कि प्रोफेसर की भूमिका निभा रहे हैं उनको बहुत ज़्यादा आहत करता है, जिसके बाद वो सेक्स एजुकेशन को कंपलसरी कर देते हैं अपने स्कूल में और बच्चों को यौन शिक्षा के बारे में पढ़ाते हैं। और इस फिल्म के अंदर कुछ लोग जो है इस बात का विरोध करते हैं कि ये सब भगवान की नियति के खिलाफ है, जिसके बाद Akshay Kumar जो है वो पंकज त्रिपाठी की मदद करते हैं। बात यह है कि क्यों बार-बार हिंदू धर्म को ही आप हर चीज में जोड़ के रखते हो? ऐसा क्यों होता है जब आपको कोई ज्ञान देना होता है या फिर कोई सोशल अवेयरनेस दिखानी होती है तो आप हिंदू धर्म के जरिए ही वो सारी बातें करना चाहते हो? क्यों करते हो आप लोग ऐसा? मुझे याद है कि ओ माय गॉड जो आई थी फर्स्ट वाली, उसके अंदर बहुत बुरी तरीके से जो है हिंदू धर्म का मजाक उड़ाया गया था, जिसमें एक सीन था, एक कोर्ट रूम सीन था, जब परेश रावल जो कि वकील की भूमिका निभा रहे थे वो ये दलील देते हैं कि जब मैं मंदिर गया तो मैंने देखा कि वहां पर एक काला पत्थर पड़ा हुआ था जिसको तुम लोग शिवलिंग बोलते हो, और उस शिवलिंग के ऊपर, उस काले पत्थर के ऊपर लोग दूध चढ़ा रहे थे और मुझे लगा कि वो दूध जो है बाहर किसी गरीब बच्चे को मिल रहा होगा, किसी गरीब आदमी को मिल रहा होगा, लेकिन वो सारा दूध जो है वो नाली में जा रहा था और उस गरीब बेचारे को दूध नहीं दिया गया। तो उस वक्त तो मैं इस बात का जवाब नहीं दे पाया, लेकिन आज मैं इस बात का जवाब देना चाहता हूं। भाई साहब, दूध हमारा, भोलेनाथ हमारे, तुम होते कौन हो ये बताने वाले कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना? हमने कभी कुछ बोला कि तुम अपने माता-पिता के ऊपर क्यों पैसे खर्च करते हो, इससे अच्छा किसी गरीब को खाना खिला दो, उनके ऊपर पैसे खर्च करो। उसी तरह शिव हमारे आराध्य हैं और अगर हम अपनी कमाई का एक छोटा सा हिस्सा उनको भेंट करते हैं तो तुम लोगों को प्रॉब्लम क्या है उस चीज से? जब तुम लोग अपने बर्थडे पर इतना सारा केक मुंह पर मारकर बर्बाद कर देते हो तब तुम्हें गरीब का ख्याल नहीं आता। जब तुम लोग पार्टीज करते हो, महंगी महंगी शराब पीते हो और वो बाहर गरीब मर रहा होता है, तब तुम्हें गरीब का ख्याल नहीं आता।
जब तुम लोग लॉन्ग ड्राइव पे जाते हो, इतना सारा पेट्रोल फूकते हो, तब तुम्हें गरीब का ख्याल नहीं आता। जब तुम पिक्चर देखने जाते हो, हजार हजार रुपए के टिकट लेते हो, पांच सौ रुपए का पॉपकॉर्न लेते हो, तब तुम्हें गरीब का ख्याल नहीं आता। लेकिन जब हम अपना धर्म निभा रहे होते हैं तब तुम्हें गरीब का ख्याल आ जाता है। तो ये दोगलापन ना तुम्हारा मैं अभी दूर करता हूं। विष्णु पुराण के अनुसार जब समुद्र मंथन हुआ था तब बहुत सारा विष निकला था, तो देवता घबरा गए थे, इस संसार को, इस ब्रह्मांड को इस विष से कैसे बचाए। तब वो जाते हैं हमारे भोलेनाथ के पास और भोलेनाथ जो है सारा विष अपने कंठ में ग्रहण कर लेते हैं और उस विष के ताप से उनका गला, उनका कंठ नीला पड़ जाता है और उनका बदन तपने लगता है। जिसके बाद सभी देवता भगवान शिव से दूध ग्रहण करने का आग्रह करते हैं और जब भगवान शिव दूध ग्रहण करते हैं और उनका दूध से रुद्राभिषेक होता है तब उनको शांति मिलती है, तब वो ताप कम होता है उनके बदन का। जिसके बाद से ही शिवलिंग के ऊपर दूध चढ़ाने की प्रथा शुरू हुई है। तो यह है हमारी आस्था, यह है हमारा धर्म। तो फिलहाल इस फिल्म को अभी दोबारा जो है भेजा गया है सर्टिफिकेट देने के लिए, क्योंकि जो निर्देशक है वो इस बात से नाखुश है कि इस फिल्म को ए सर्टिफिकेट मिला है और वो चाहते हैं कि इस फिल्म को यू सर्टिफिकेट मिले या फिर यू ए सर्टिफिकेट मिले। अब ये सर्टिफिकेट्स होते क्या है? दरअसल तीन सर्टिफिकेट होते हैं। एक होता है ए सर्टिफिकेट यानी कि एडल्ट सर्टिफिकेट, वो उस फिल्म को मिलता है जिस फिल्म के अंदर मारकाट दिखाई जाती है या फिर अश्लील सीन दिखाए जाते हैं। फिर होता है यू सर्टिफिकेट, जिसको बोलते हैं यूनिवर्सल, ऐसी फिल्म जिसको हर उम्र का इंसान देख सके, चाहे बच्चा हो चाहे बूढ़ा हो चाहे कोई भी हो, उसको बोलते हैं यू सर्टिफिकेट, जो कि आदि पुरुष को मिला था, जो कि हैरानी की बात है। फिर आता है यू ए सर्टिफिकेट, यानी कि ऐसी फिल्म जिसको 12 साल से ऊपर का इंसान देख सकता है, उसको बोलते हैं यू ए सर्टिफिकेट। और कोई भी फिल्म बिना सर्टिफिकेट के रिलीज नहीं होती है, तो इसी वजह से जो है फिलहाल इस फिल्म के ऊपर रोक लग गई है, इस फिल्म को पॉज कर दिया गया है। अब देखने वाली बात यह है कि क्या इस फिल्म को यू सर्टिफिकेट या फिर यू ए सर्टिफिकेट मिलता है कि नहीं, क्योंकि जो मुद्दा है वो बहुत ज्यादा सेंसिटिव है। खैर, फिल्म कैसी है, फिल्म में क्या दिखाया गया है, ये तो फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगा और जब ये फिल्म आएगी तो मैं इसका रिव्यू आपके सामने जरूर लेके आऊंगा। फिलहाल आपको क्या लगता है, आपकी क्या राय है, मुझे प्लीज बताओ comment सेक्शन में। कोई भी शिकायत या कोई सुझाव देना हो तो आप मुझे Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।